हलो फ्रेंड्स मैं अतुल दिवेदी आप सभी का एक बार फिट से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल बाइंडी ट्यूब प्रियाग्रास में आज का टॉपिक हम लोग का सेकेंडरी मेमोरी इट मेंस सेकेंडरी मेमोरी की जरूरत क्यों पढ़ती है तो से अगर बात करें सेकेंडरी मेमोरी की तो बहुत अलग अलग ताइप के आपके सेकेंडरी मेमोरी आते हैं आप किसी को भी परचेस करके अपने सिस्टम यूज कर सकते हैं फार इक्जांपल यहां पर हम लोग फस्ट टॉपिक की बात करते हैं पहले पॉइंट की तो जैसे से secondary storage device होता है, जिसका use करके हम लोग क्या करते हैं, अपने computer में, या फिर अपने computer में, बड़े से बड़े data को store करने के लिए, इसका use करते हैं, the operating system software, titles and most other files, are stored in the hard disk drive, जैसे आपका operating system software हो गया, तो वो भी हम लोग, उसको भी use करते हैं, उसको भी store करते हैं, कहां पर, अपने hard disk में store करते हैं, अब यहां पर यह जो use करता है, किसको use करता है, magnetic storage को use करता है, और इस technology के help से क्या करता है, data को, data information को store करता है, या पर आप store करके, वापिस से जब कभी receive करते हैं, इस technology का use करके, इस technique के base पर वो क्या करता है, आपको वो data वापिस return करता है, it is come different storage capacity, तो यह आपको market में अलग-अलग storage capacity की मिल जाएगी, जैसे आपका 60 GB हो गया, 80 GB, 500 GB या, TB के form में भी, TB में भी data को store करने के लिए hard disk मिल जाता है, बात करें यहाँ पर, तो hard disk को हम लोग दो तरीके use करते हैं, एक internal होता है, एक external होता है, जब हम अपने hard disk को system में inbuilt करवा लेते हैं, तो वो as a internal hard disk use हो रहा होता है, जब उसको हम लोग portable form में use करते हैं, जब ज़रुत पर हम लोग attach कर लिए, काम हो गया तो वापिस से उससे क्या करते हैं, remove कर देते हैं, तो वो क्या होता है, हम लोग का external तवर पे use होता है, next topic पर चलते हैं, next point हम लोग का CD, DVD, Romeo, Rwm, CD, sort for compact disk, तो CD को हम लोग short name से जानते हैं, जिसकों लोग CD कहते हैं, it is an optical medium that can store digital data, ये किसी digital data को store करने का optical medium होता है, it is designed to replace the old cassette tape, तो इसको design किया गया था, पुराने वाले जो tape की cassette होते हैं, उस technology को remove किया गया, it means उसको replace करके, ये CD उसकी place पे क्या किया गया, usually a standard CD can store about 700 MB of data, समाने था आपका जो एक standard CD में space होता है, डेटा को store करने का वो 700 MB ही डेटा store कर पाते हैं, next, DVD short for digital versatile disk, DVD को हम लोग short name से, DVD का full form होता है, digital versatile disk, इसको हम लोग short name से जानते हैं, DVD के नम से, it is also an optical medium to store digital data, ये भी एक digital data को store करने का, ये भी एक optical medium था, standard DVD can hold 4.7 GB of data, एक standard DVD जो होता है, वो 4.7 GB data को store कर सकता है, so DVD is widely used to store large file, like video and movie, तो यहां पर क्या होता है, DVD को हम लोग, DVD में बड़े से बड़े data को store, कर पा रहे हैं, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, 4.7 GB data को यहां पर store कर सकते हैं, for example, आप movie या, video अगरा यहां पर store कर पाते हो, the capacity is the biggest difference between CD and DVD, अब जो बड़ा डिफरेंस है, CD और DVD के बीच में, वो उसका difference, main difference है capacity की वज़ा से, तो यहां पर क्या होता है, CD में आप 700 MB के data को store कर पाते हो, लेकिन DVD में आप 4.7 GB data को store कर पाते हो, आए चलते हैं अपने next topic पे, तो next topic हम लोग का special type memory, जिसमें हम लोग cash memory को पढ़ते हैं, तो इसके पहले हम लोग discuss कर लेते हैं, और भी कुछ secondary storage device होते हैं, जैसे आपका pen drive हो गया, memory card हो गया, तो उसको भी हम लोग as a secondary storage device use करते हैं, pen drive को हम लोग और भी नामों से जानते हैं, जैसे आपका flash drive हो गया, thumb drive हो गया, उसको use करने का जो technique है, उसके बारे में आप लोगो already वैसे भी पता होगा, तो pen drive को हम लोग कैसे use करते हैं, उसका USB port होता है, हम उसको system में attach करते हैं, फिर जिस भी file को हम आप पे save करना चाहते हैं, store करना चाहते हैं, उसको store कर लेते हैं, remove कर सकते हैं, और आसानी से उसको portable form में होता है, एक जगा से दूसरी जगा move भी कर पाते हैं, आई यह बात कर लेते हैं, हम लोग cash memory, तो क्या होता है cash memory, cash memory is a very high speed semiconductor memory, which can speed up CPU, तो cash memory एक काफी high speed वाली semiconductor memory होती है, जो कि CPU के speed को increase कर देती है, it act as a buffer between the CPU and main memory, CPU और main memory के बीच में यह as a buffer work करता, it means cash memory की वज़ा से ही, यह क्या होता है, CPU की speed increase हो जाती है, it is used to hold those part of data and program, which are mostly frequently used by CPU, तो यह उस data को hold करता है, उस data को रखता है, जिस पे CPU उस time पे present time में काम कर रहा होता है, the advantage of cash memory are as follows, advantage पर बात कर लेते हैं, cash memory is faster than main memory, तो cash memory main memory के comparison में काफी fast होती है, it consumes less excess time as compared to main memory, तो main memory के comparison में यह क्या होता है, काफी कम time लेता है किसी भी work को perform करने के लिए, it stores the program that can be executed within a short period of time, तो यह उसी program को, उसी data को store करता है, जो execute हो रहा होता, इसी को जो short time के लिए ही कोई काम perform करता है, it stores the program that can be executed within a short period of time, तो यह उस program को store करता है, जो थोड़े time के लिए execute होता है, it stores data for temporary use, यह data को temporary use के लिए ही store करता है, चलिए चलते हम लोग अपने next point पे, it is the amount of data that can be stored in the storage unit, तो यहाँ पर आपको कुछ unit दिए गया है, जो computer का करता है, store करता है, unit of computer memory measurement, तो आप इसको देख लिजेगा, और इसको copy में भी note कर लिजेगा, बात करें, यहाँ पर one bit की तो binary digit की बात होगी, या तो फिर एक zero होगा, या तो फिर एक one होगा, one byte में आपके total eight bit होते है, it means यह zero और one का collection होगा, यह जब eight bit हो जाएंगे तो वो one byte होगा, अब one kb में आपके one zero two four byte होते है, one zero two four kb में one mb होते है, आप इसको एक बारी start को देख लिजिएगा, आए चलते हैं हम लोग अपने next topic पे, तो बात करते हैं यहाँ पे hardware और software की, तो सबसे पहले हम लोग इस start करेंगे, क्या होता है hardware, तो हम लोग अगर directly बोले तो, the physical component of a computer is known है hardware, तो आपके computer का जो physical component होता है, जो physical part होता है, जिसको हम लोग touch कर पाते हैं, उसको क्या खते हैं hardware, example है आपके, जैसे आपके input device में, आपको mouse हो गया, keyboard हो गया, motherboard हो गया, यह सब क्या है, hardware device में के part है, output device में, printer हो गया, monitor हो गया, secondary storage device में, हम लोग hard disk को use करते हैं, CD, DVD, internal component में जैसे, CPU, motherboard, RAM, etc. तो, computer का कोई भी physical part हो, कोई भी physical component हो, that is known as hardware. Hardware represents the physical and tangible component of a computer, the component that can be seen and touched. Next topic है, लोग का, तो बात करते हैं, यहाँ पे relationship between hardware and software, hardware के बीच में क्या relationship होता है, hardware and software are mutually dependent on each other, both of them much work together to make a computer produce a useful output, तो hardware और software दोनों एक दूसरे पर depend रहते हैं, कोई भी एक दूसरे के absence में, कोई किसी भी work को perform नहीं कर सकता, next है, software cannot be utilized without supporting hardware, तो बीना hardware के support के हम लोग software से कोई काम नहीं हैं, कर सकते हैं, software का कोई भी use नहीं कर सकते हैं, hardware without setup program to operate upon cannot be utilized and is useless, hardware के साथ भी वहीं होता है, अगर आपका कोई program set नहीं है, कोई भी program बना है, तो बीना, sorry, आप अगर hardware का use करना चाहते हैं, तो वहाँ पे क्या होगा, अगर आपके पास कोई software नहीं है, software development is very expensive and is a continuing expenses, तो software development क्या होता है, expensive होता है, और ये continuing expensive हमेशा क्या होता है, बढ़ता रहता है, क्योंकि हमेशा कुछ न कुछ चीज़े update होके add होती रहती है, different software application can be loaded on a hardware to run different job, तो अलग-अलग software को हम लोग क्या करते हैं, system में load करते हैं, और उसकी help से हम लोग अलग-अलग work perform करवाते हैं, a software act as an interface between the user and the hardware, तो software का दूसरा काम भी होता है, वो क्या करता है, user और hardware के बीच में intermediary का work भी करता है, if hardware is the heart of computer system, then software is a soul, both are complementary to each other, यहाँ पे अगर बात करें, hardware अगर आपके computer system का heart है, तो आपका software भी soul है, तो आप heart और soul के connection से समाझ सकते हैं, कि hardware और software एक दूसरे पर कैसा interdependent है, next point हम लोग का, software क्या होता है, तो software is a set of program, which is designed to perform a well-defined function, तो software क्या होता है, किसी भी program का एक set होता है, किसी भी काम का जो छोटा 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 instruction होता है, किसी भी work को करने के जो कई सारे instruction होते हैं, उसी से मिलता है, हम लोग का मिलके बनता है, क्या program बनता है, which is designed to perform a well-defined function, जिसको design किया जाता है, किसी भी function को perform करने के लिए, किसी भी work को perform करने के लिए, अब program is a sequence of instruction written to solve a particular problem, program क्या होता है, किसी भी instruction को, इसी particular problem को solve करने के लिए, there are two type of software, आपके software दो type के होते हैं, एक होता है system software, एक होता है application software, system software में आपके, दो तीन type होते हैं, जिसमें आपका पहला है operating system software, दूसरा है utility software, तीसरा है system development software, जैसे आपके इसी कोंच प्रोग्रामिंग language software भी कहते हैं, बात करें हैं आप यह operating system के, तो operating system में जैसे आपको Windows XP मिल जाएगा, Windows 7 मिल जाएगा, Windows 8, Windows 9, 10, 11, तो कई सारे Windows के latest version मिल जाते हैं, यह operating system के type है, Linux हो गया, आपका Mac हो गया, Android हो गया, और मिलती है, नेक्स आपका system development software, तो system development software जैसे आपकी programming language software की बात करें, तो compiler हो गया, interpreter हो गया, या फिर assembler हो गया, नेक्स आपका application software, तो application software में आपका जैसे MS Word हो गया, MS Excel हो गया, MS PowerPoint हो गया, एक बाफ फिर से हम लोग देख लेते हैं, अगर हम directly बोलें कि what is system software, तो system software वो software होता है, जो system को run करने में help करता है, next अगर बात करें application software की, तो application software वो software होता है, जो user अपनी need के काड़िल, जो user अपनी जरूरत के अनुसाथ डाउलोड करता है, उसको क्या करते हैं, application software, application software को system software की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन application software को run करना है, तो आपे system software की जरूरत पड़ेगी, the system software is collection of program, designed to operate, control and extend the processing capabilities of the computer itself, system software कई सारे program का collection होता है, जिसको design किया जाता है, किसी भी काम को करने के लिए, operate करने के लिए, या कोई भी problem होगा, उसको solve करने के लिए, हम लोग क्या करते हैं, system software को install करते हैं, या फिर hardware से कोई काम करवाना है, तो यहाँ पर system software की जरूरत पड़ेगी, system software are generally prepared by computer manufacturers, system software को बनाया जाता है, जब computer manufacturer होड़ा आता है, तो वहाँ पर उसको पहले से ही क्या किया जाता है, install करके तब आप उसको use कर पाते हैं, system software serves as the interface between hardware and the end user, system software ही intermediary का काम करता है, it means user interface बनाता है, user और hardware के बीच में, some example of system software, operating system, compiler, interpreter, assembler, यह सब एक्जांपल किसके हैं, system software के, application software product are designed to satisfy a particular need of a particular environment, all software applications prepared in the computer lab can come under the category of application software, application software may consist of a single program such as Microsoft, notepad or written writing and editing simple text, it may also consist of collection of programs often called a software package, which work together to accomplish a task such as spreadsheet package, हम सीधे सीधे बात करें, application software की तो अभी हम लोगों ने discuss कर सुखा है, कि application software वो software होता है, जो user अपनी need के according अपनी जरुरत के अनुसार, install करता है, download करता है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, अगर मालीच आपके system में note word नहीं है, MS word नहीं है, तो वहाँ पे का system को उसकी कोई जरुरत है नहीं, वो हमारी जरुरत है, हम उसको अपने according install करते हैं, download करते हैं, आए चलते हैं अपने next point पे, application software के कुछ example हो, तो यह बहुत सारे example होते हैं आपको, तो आप इसको देख लिजएगा, जैसे आपका railway reservation software हो गया, Microsoft Word हो गया, Excel हो गया, PowerPoint हो गया, बात नहीं हैं आपे features की, तो वो important है, close to user, application software क्या होता है, user से close होता है, easy to design, इसका यूज़ करके हम कोई भी काम बहुत आसानी से कर सकते हैं, more interactive, interactive भी होता है, slow in speed, speed क्या होती है, थोड़ी, slow होती है, generally written in high level language, इसको किस language में लिखा जाते हैं, high level language, तो high level language क्या होता है, इसके बारे में हम लोगों ने already discuss कर रखा है, अगर आप इसके पहले वाली वीडियो नहीं देखे हैं, तो आप इस triple C complete core series को, एक बार starting to end तक देख लीजे, तो वहाँ पे सारे आपके problem solve हो जाएंगे, easy to understand, easy to manipulate and use bigger in size, and required large storage space, size भी बड़ा होता है, और जादे space की भी जरूरत होती हैं, तो दोस्तों, यहाँ से हम लोग का complete होता है, chapter number first, introduction to computer, next class में हम लोग discuss करेंगे, operating system, it means हम लोग का जो chapter second है, उसका नाम है operating system, यहाँ पे हम लोग बात करेंगी, क्या कैसे operating system होता है, तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रहे हो, तो लाइक करना न भूले, और अपने दोस्तों को भी share कर दे, आज की क्लास यही तक के लिए, थांक्यू,